नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं bihar si mains का प्रैक्टिस सेट नंबर 12। इससे पहले दोस्तों हम 11 प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट हम, हम एडुटेरिया बुक का वॉल्यूम 2 से करा रहे हैं और इसमें हम लोग दोस्तों 80 क्वेश्चन का प्रैक्टिस करेंगे। और इस प्रैक्टिस सेट का अगर पीडीएफ आपको चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दे दिए हैं, वहां से जाकर आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्न में से कौन सा प्रोटीन गेहूं में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ग्लूटीन। उसके बाद ऑप्शन नंबर ए के बारे में जान लेते हैं। तो जीन किस में पाया जाता है? तो जीन जो है वह मक्का में पाया जाता है। उसके बाद ऑप्शन नंबर सी के बारे में जान लेते हैं। ल्यूसीन किस में पाया जाता है? तो यह ज्वार में पाया जाता है। उसके बाद ऑप्शन नंबर डी के बारे में जान लेते हैं। लाइसिन किस में पाया जाता है? तो यह आप चीना या चेना में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि पादपों में जड़ों द्वारा जल स्थानांतरण का सही क्रम क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मृदा जल, मूल रोम, फिर कार्टेक्स कोशिकाएं, उसके बाद जाइलम। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा 23 नंबर क्वेश्चन हो जाएगा कि हॉट रूट, हॉट रूट रोग किसमें होता है? हॉट रूट रोग किसमें होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चुकंदर में। हॉट रूट रोग चुकंदर में मैंगनीज की कमी के कारण होता है। उसके बाद शलजम में वाटर कोर, मटर में मार्श रोग, ये मैंगनीज की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्न में से कौन सा हार्मोन ऑक्सिन की उपस्थिति में सेल डिवीजन और विकास में मदद करता है? निम्न में से कौन सा हार्मोन ऑक्सिन की उपस्थिति में सेल डिवीजन और विकास में मदद करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B cytokinin. Next question देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि पौधों में श्वसन क्रिया को प्रभावित करने वाला कारक निम्न में से कौन नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दाब। श्वसन क्रिया को प्रभावित करने वाला निम्न, निम्न कारक आपका सी ओ टू जो है वह प्रकृति में सी ओ टू की मात्रा बढ़ने पर श्वसन दर कम हो जाती है। फिर आपका प्रकाश जो है, प्रकाश की उपस्थिति में श्वसन दर बढ़ जाती है। उसके बाद आपका ओ टू जो दिया हुआ ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ने या घटने पर कोई प्रभाव नहीं जब तक ओ टू की मात्रा 19% से ऊपर हो। और तापक्रम जो होता है वह 0 डिग्री सेंटीग्रेड से 30 डिग्री सेंटीग्रेड तक ताप बढ़ने पर श्वसन की दर लगातार बढ़ती रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि कास्टिक पोटास का रासायनिक सूत्र है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी के ओ एच। यह एक अकार्बनिक यौगिक है और इसे आमतौर पर कास्टिक पोटास कहा जाता है। और आप ऑप्शन नंबर एक के बारे में जान लेते हैं, N A O H. N A O H का रासायनिक नाम सोडियम हाइड्रोक्साइड है, इसको हम लोग कास्टिक सोडा कहते हैं। उसके बाद आपका दिया हुआ सी ए ओ एच टू, इसको हम लोग, इसका रासायनिक नाम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, इसको हम लोग भखरा चूना या बूझा चूना कहते हैं। उसके बाद आपका ऑप्शन नंबर चार में दिया है N H four O H, तो इसको हम लोग अमोनियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्न में से कौन सा अग्नाशय रस नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पेप्सिन। अग्नाशय में एक एक्सोक्राइन ग्रंथियां होती है जो पाचन के लिए महत्वपूर्ण एंजाइम का उत्पादन करती है और इन एंजाइमों में प्रोटीन को पचाने के लिए ट्रिप्सिन और काइमोट्रिप्सिन शामिल है और कार्बोहाइड्रेट के पाचन के लिए इमाइलेज और वसा को तोड़ने के लिए लाइपेज, यानी कि कार्बोहाइड्रेट को पाचन के लिए इमाइलेज और वसा को तोड़ने के लिए लाइपेज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, आपको सुमेलित करना है सूची एक और सूची टू को। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ए का तीन हो जाएगा रक्त प्लाज्मा हल्के पीले रंग का तरल पदार्थ। उसके बाद एल्बुमिन जो हो जाएगा आपको ए, ओस्मेटिक दाब स्थापित करना। उसके बाद ग्लोब्यूलिन जो है हो जाएगा आपको संक्रामक रोगों से रक्षा और फाइब्रिनोजेन हो जाएगा रक्त का स्कंदन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि मोती के मुख्य अवयव है, इसका राइट आंसर करना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A calcium carbonate. मोती का आवरण मुख्यतः रेशम का बना होता है और कैल्शियम कार्बोनेट प्रकृति में चूना पत्थर, संगमरमर आदि के रूप में काफ़ी मात्रा में पाया जाता है, जो सीपी के अंदर धीरे धीरे एकत्रित होकर कड़ा रूप ले लेता है और मोती मुख्यतः सीपी के जीवों द्वारा जोड़ा गया एक तरल पदार्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्न में से कौन सा पायसी कारक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए साबुन। जब किसी क्लोराइड में एक द्रव के सारे कण दूसरे द्रव के सारे कणों में परिक्षेपित हो जाते हैं लेकिन घुलते नहीं हैं, इस कोलाइड को पायस इमल्सन कहा जाता है। और सबसे बड़े पैमाने पर पायसी कारक के रूप में साबुन और डिटर्जेंट का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि भारहीनता से आप क्या समझते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गुरुत्वाकर्षण की शून्य स्थिति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा आपको यहाँ पे दिया हुआ है पानी 212 डिग्री फ़ारेनहाइट या 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर उबलता है और 32 डिग्री सेंटीग्रेड फ़ारेनहाइट या 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर पिघलता है। यदि किसी व्यक्ति के शरीर का ताप अगर 35 डिग्री सेंटीग्रेड है तो कितने फ़ारेनहाइट के बराबर होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पंचानवे डिग्री फ़ारेनहाइट। इसका फॉर्मूला हो जाता है, फॉर्मूला इसका हम बता देते हैं, इसका फॉर्मूला हो जाता है निकालने का सी बाटा फाइव बराबर एफ माइनस बत्तीस बाटा नाइन। इससे आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा तो आपका 95 डिग्री फ़ारेनहाइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, किसी प्राणी के प्लाज्मा में हीमोग्लोबिन का विलयन हो जाता है। किस प्राणी के प्लाज्मा में हीमोग्लोबिन का विलय हो जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी केचुआ। केचुआ एनेलिडा संघ का प्राणी है जिसका प्लाज्मा हीमोग्लोबिन में विलयित हो जाता है और केचुआ को किसान का मित्र भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि एक फ्यूज का तार मुख्य रूप से कैसा होना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अल्प गलनांक और उच्च प्रतिरोध। यह टीन एवं सीसा का होता है और टीन जो होता है इसमें तिरसठ परसेंट होता है और आपका सीसा सैंतीस परसेंट का मिश्र धातु है। यह टीन एवं सीसा के मिश्र धातु से होता है आपका फ्यूज का तार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि कोहरे में निम्नलिखित में से कौन सा कोलाइडी तंत्र अभि अभिव्यक्त होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गैस में द्रव। कोलाइड एक प्रकार का विषमांगी विलयन है जिसमें विलय कणों का आकार वास्तविक विलय से बड़ा परंतु निलंबन से छोटा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि किसी घोल की अम-, अम्लता या क्षारता को ज्ञात करने के लिए पीएच एक पैमाना है, इसे कैसे प्रदर्शित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D log ten के लॉग टेन वन बटा एच प्लस, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि एक बायोगैस संयंत्र में निम्न में से कौन सी प्रक्रिया होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी किण्वन। किण्वन एक जैव रासायनिक क्रिया है और इसमें जटिल कार्बनिक यौगिक सूक्ष्म सजीव की सहायता से सरल अकार्बनिक सरल कार्बनिक यौगिक में विघटित होता है। इसी प्रक्रिया के द्वारा बायोगैस संयंत्र में अवशिष्ट पदार्थों का विघटन कर गैस उत्पन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों।
प्रोटॉन, प्रोटॉन सन से होता है, प्रोटॉन सन से होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, हाइड्रोजन परमाणु के नाभिक के। प्रोटॉन की खोज किसने किया? तो गोल्डस्टीन ने किया। और प्रोटॉन का द्रव्यमान हाइड्रोजन परमाणु के बराबर होता है और यह एक धन आवेशित कण है और यह हाइड्रोजन परमाणु के नाभिक के सदृश होता है, यानी कि उसी के समान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि मेंडलीफ द्वारा बनाया गया आवर्त सारणी में दीर्घ आवर्त की संज्ञा किस आवर्त को दिया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एक, तीन और चार, यानी कि चौथे को और आपका पांचवे को और छठे को। मेंडलीफ द्वारा बनाया गया आवर्त सारणी में दीर्घ आवर्त की संज्ञा चौथे को दिया गया है, पांचवे को दिया गया है और छठे को दिया गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, अब कुछ छोटा कर देते हैं। अंतरिम सरकार 1946 के मंत्री और उसके विभाग के सही मिलान करें। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सरदार पटेल जो थे आपका गृह मंत्री थे, उसके बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि मंत्री थे, जगजीवन राम जो थे वो आपका श्रम मंत्री थे और लियाकत अली जो थे वह वित्त विभाग के मंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि संविधान सभा के लिए चुनाव कब हुआ था? संविधान सभा के लिए चुनाव कब हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जुलाई अगस्त 1946 में। संविधान सभा के लिए चुनाव जुलाई अगस्त 1946 में हुआ था और संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या तीन सौ नवासी निश्चित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि संविधान का वह कौन सा भाग है जिसे लागू करवाने के लिए व्यक्ति सीधे उच्चतम न्यायालय में जा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भाग तीन। संविधान का भाग तीन जिसे लागू करवाने के लिए कोई भारतीय नागरिक सीधे अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय में जा सकता है। और भाग तीन में ही मौलिक अधिकार है। और भाग चार के बारे में जान लेते हैं। तो भाग चार में नीति निर्देशक तत्व है और यह संविधान के अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक में नीति निर्देशक तत्व का उल्लेख है। और संविधान के भाग चार के क, चार के क में क्या है? तो चार के क में मूल कर्तव्य है जो कि अनुच्छेद इक्यावन के क में है। उसके बाद आपको देख लेते हैं भाग पाँच में क्या है। तो भाग पाँच में संघ है, यानी कि केंद्र सरकार, और यह संविधान के अनुच्छेद बावन से एक सौ बावन से एक सौ इक्यावन तक आपका भाग पाँच है, बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक। उसके बाद भाग छः के बारे में जान लेते हैं, ऑप्शन नंबर डी। तो भाग छः जो है यह राज्य से संबंधित है और इस, इसमें जो है अनुच्छेद एक सौ बावन से एक सौ दो सौ सैंतीस तक का चर्चा किया गया है भाग छः में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद उन्नीस में सात प्रकार के अधिकारों की चर्चा की गई है, ये आपका गलत है। अनुच्छेद उन्नीस में छह प्रकार के अधिकारों की चर्चा की गई है। और अनुच्छेद 22 किसी व्यक्ति को गिरफ्तारी या निरोध से संरक्षण प्रदान करता है, सही है। उच्चतम न्यायालय अनुच्छेद 32 के तहत पांच प्रकार के रिट जारी करता है, सही है। और अनुच्छेद 18 के तहत सभी प्रकार के उपाधियों का अंत कर दिया गया है, यह भी आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि संविधान के किस भाग में सहकारी समितियों का उपबंध किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भाग नौ में। भाग, भाग नौ में आपका जो किया गया है सहकारी समितियों का गठन, माफ कीजिएगा गलत बता दिए। संविधान के किस भाग में सहकारी समितियों का उपबंध किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संविधान के भाग नौ के ख में। संविधान के भाग नौ के ख में सहकारी समितियों का उपबंध किया गया है। और संविधान के भाग नौ में क्या है? तो संविधान के भाग नौ में है पंचायत, पंचायतें हैं, जो कि संविधान के अनुच्छेद 243 से लेकर के 243 के क से और नौ तक है आपका संविधान के भाग नौ। और संविधान के भाग दस में क्या है? तो संविधान के भाग दस में आपको अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र है, जो कि संविधान के अनुच्छेद दो सौ चौवालीस और दो सौ चौवालीस का क है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, स्पीकर की। स्पीकर की नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं करता है, बल्कि लोकसभा स्वयं ही अपने सदस्यों में से एक, एक अध्यक्ष का निर्वाचन करता है। और इसका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद 93 में, 93 में किया गया है। स्पीकर की चर्चा 93 में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्न में से किस अधिनियम के अंतर्गत कंपनी के कर्मचारियों को निजी व्यापार करने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, regulating act सत्रह सौ तिहत्तर। रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के अंतर्गत कंपनी के कर्मचारियों को व्यापार करने और भारतीय लोगों से उपहार और रिश्वत लेना प्रतिबंध कर दिया गया है। और ऑप्शन नंबर बी के बारे में जान लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी कहता है कि गवर्नर जनरल की परिषद की सदस्य संख्या चार से घटाकर तीन कर दी गई पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी के अंतर्गत, और साथ ही मद्रास तथा बम्बई की सरकारों को पूरी तरह से बंगाल सरकार के अधीन कर दिया गया।
और ऑप्शन नंबर सी देख लेते हैं, 1833 का चार्टर अधिनियम के तहत क्या किया गया? तो कंपनी के व्यापारिक अधिकार पूर्णतः समाप्त कर दिया गया। फिर अठारह सौ तिरपन का चार्टर अधिनियम क्या कहता है? तो इसने पहली बार गवर्नर जनरल की परिषद, जिसमें छः सदस्य थे, के विधायी एवं प्रशासनिक कार्यों को अलग कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि संविधान सभा के चुनाव में संविधान सभा के चुनाव में कांग्रेस कितने सीटें प्राप्त हुई थी? कांग्रेस को कितने सीटें प्राप्त हुई थी संविधान सभा के चुनाव में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 208। संविधान सभा के चुनाव जुलाई अगस्त 1946 में हुआ था, जिसमें कांग्रेस को 208 सीटें और मुस्लिम लीग को 73 सीटें और अन्य को 15 सीटें प्राप्त हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि एक नया राज्य बनाने के लिए संविधान संशोधन की आवश्यकता होती है, इस प्रकार के संशोधन के लिए किस प्रकार की बहुमत की आवश्यकता होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, साधारण बहुमत। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन के तहत संसद को नए राज्यों की स्थापना करने की शक्ति प्राप्त है और संसद में नए राज्य संबंधित विधेयक साधारण बहुमत से पास किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि बिहार में कुल कितने संसदीय सीट है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि बिहार में लोकसभा का लोकसभा का 40 सीट है और बिहार में राज्यसभा का 16 सीट है और आपका कुल आपका संसदीय सीट अगर कहेंगे तो दोनों को मिलाएंगे तो आपका छप्पन सीट हो जाएगा। यानी कि बिहार में कुल संसदीय सीट कितना है तो आपका छप्पन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, यानी कि इसका ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि बिहार में चौकीदारी कर नहीं देंगे, बिहार में चौकीदारी कर नहीं देंगे अभियान की शुरुआत कहाँ से हुई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चंपारण से। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान चौकीदारी कर नहीं देने संबंधी अभियान चंपारण में आरंभ हुआ और इसमें किसानों ने चौकीदारी कर देने से मना कर दिया। इस आंदोलन का सर्वाधिक प्रभाव चंपारण में ही था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत किस अधिवेशन के बाद हुई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बनारस अधिवेशन। बनारस अधिवेशन जो 1905 में हुआ था और इसकी अध्यक्षता गोपाल कृष्ण गोखले ने किए थे, इसी स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत हुआ था इसी अधिवेशन से, बनारस अधिवेशन से। कानपुर अधिवेशन के बारे में जान लेते हैं। तो कानपुर अधिवेशन जो हुआ था उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में, उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में हुआ था और श्रीमती सरोजिनी नायडू कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष इसमें चुनी गई थी। सूरत अधिवेशन के बारे में जान लेते हैं। तो सूरत अधिवेशन जो हुआ था 1907 में हुआ था और इसमें अध्यक्ष जो बने थे वह डॉक्टर रास बिहारी घोष बने थे और इसी अधिवेशन में कांग्रेस का प्रथम बार विभाजन हुआ था नरम एवं गरम दल में। और आपको ऑप्शन नंबर डी के बारे में जान लेते हैं, बम्बई अधिवेशन। तो बम्बई अधिवेशन जो हुआ था अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुआ था, जिसमें व्योमेश चंद्र बनर्जी को अध्यक्ष बनाया गया था और यह कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि चंपारण सत्याग्रह के प्रमुख किसान नेता थे।
इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Rajkumar Shukla. Rajkumar Shukla Champaran के प्रमुख किसान नेता थे और स्वामी सहजानंद सरस्वती जो दिया हुआ ऑप्शन नंबर सी में यह अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन उन्नीस सौ चौंतीस में गठित कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से संबंधित नहीं थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Subhash Chandra Bose. Congress के अंदर समाजवादी विचारधारा का प्रचार प्रसार करने के लिए जयप्रकाश नारायण, आचार्य नरेंद्र देव, अच्युत पटवर्धन तथा मीनू मसानी ने मिलकर उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि प्रथम गोलमेज सम्मेलन के समय ब्रिटेन के तत्कालीन प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मैकडोनाल्ड, यानी कि रैमजे मैकडोनाल्ड प्रथम गोलमेज सम्मेलन के समय प्रधानमंत्री थे। ऑप्शन नंबर ए के बारे में जान लेते हैं तो जो पामर्स्टन थे यह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। ऑप्शन नंबर सी के बारे में जान लेते हैं तो द्वितीय विश्व युद्ध के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो विंस्टन चर्चिल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि प्रारंभिक मध्यकाल में बिहार क्षेत्र किसके बीच संघर्ष का अखाड़ा बन रहा बना रहा? प्रारंभिक मध्यकाल में बिहार का क्षेत्र किसके बीच संघर्ष का अखाड़ा बना रहा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बंगाल और दिल्ली। प्रारंभिक मध्यकाल यानी कि सल्तनत काल में बिहार का क्षेत्र दिल्ली और बंगाल के सुल्तानों के बीच संघर्ष का अखाड़ा बना रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि भारत छोड़ो आंदोलन किसकी प्रतिक्रिया में आरंभ की गई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Cripps mission. Cripps mission की प्रतिक्रिया के फलस्वरूप भारत छोड़ो आंदोलन को आरंभ किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध जो लॉर्ड हार्डिंग प्रथम दिया हुआ है ये आपका सही नहीं है। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध लॉर्ड हेस्टिंग के शासनकाल में हुआ और इसके उपरांत मराठा साम्राज्य का विलय हुआ। ऑप्शन नंबर ए जो दे रहा कि प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध लॉर्ड ऑकलैंड सही है, प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध लॉर्ड एम एमहर्स्ट सही है और अंग्रेजों द्वारा सिंध विजय लॉर्ड एलन एलनबरो ये भी आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। समाजवाद क्यों समाजवाद क्यों पुस्तक के लेखक कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Jayaprakash Narayan. Next question देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद कहां आयोजित दरबार में लॉर्ड कैनिंग ने महारानी विक्टोरिया महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा को पढ़ा था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इलाहाबाद। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद नवंबर अठारह सौ अंठावन को इलाहाबाद में आयोजित दरबार में लॉर्ड कैनिंग ने महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा को पढ़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि शिवाजी को औरंगजेब ने सोलह मई सोलह सौ छियासठ ईस्वी को जयपुर भवन में कैद कर लिया, वहां से शिवाजी किस तारीख को भाग निकले? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सोलह अगस्त सोलह सौ छियासठ ईस्वी को। जयपुर भवन में कैद से शिवाजी सोलह अगस्त सोलह सौ छियासठ ईस्वी को भाग निकले और पुरंदर की संधि जो हुआ था सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था महाराजा जय सिंह और शिवाजी के मध्य। और शिवाजी का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में रायगढ़ में हुआ था और बनारसी के प्रसिद्ध विद्वान गंगा भट्ट द्वारा करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि पंद्रह सौ अस्सी ईस्वी में अकबर के द्वारा एक नवीन कर प्रणाली दहसाला बंदोबस्त आरंभ की गई। इसे टोडरमल बंदोबस्त भी कहा जाता है। इस व्यवस्था के अंतर्गत भूमि को कितने भागों में बांटा गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चार। दहसाला बंदोबस्ती दहसाला बंदोबस्ती के अंतर्गत भूमि को चार भागों पोलाज, परती, चाचड़ एवं बंजर में बांटा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि औरंगजेब ने किस सूफी सिलसिले को अपनाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नजरबंदी। नजरबंदी सिलसिला सबसे कट्टर इस्लामी सिलसिला माना जाता है और औरंगजेब एक कट्टर मुगल शासक था, अतः उसने नजर नक्शबंदी, माफ कीजिएगा नजरबंदी हम बोल दिए, नक्शबंदी होगा। औरंगजेब ने किस सूफी सिलसिले को अपनाया था? तो ऑप्शन नंबर बी नक्शबंदी। नक्शबंदी जो था सिलसिला वह सबसे कट्टर इस्लामी सिलसिला माना जाता है और औरंगजेब एक कट्टर मुगल शासक था और उसने नक्शबंदी सिलसिले को अपनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि एलोरा के प्रसिद्ध गुफा मंदिरों का निर्माण किस वंश के शासकों द्वारा करवाया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि राष्ट्रकूट। एलोरा एवं एलिफेंटा के प्रसिद्ध गुफा मंदिरों का निर्माण राष्ट्रकूटों के समय में हुआ था और एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट नरेश कृष्ण प्रथम ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि किस बौद्ध संगीति के आयोजन के बाद महात्मा बुद्ध को देवता मान लिया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चतुर्थ बौद्ध संगीति। चतुर्थ बौद्ध संगीति आयोजन के बाद बौद्ध धर्म दो भागों में बंट गया, हीनयान और महायान। और महायान शाखा ने बुद्ध को देवता के रूप में पूजना आरंभ किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक नागार्जुन द्वारा सापेक्षता का सिद्धांत प्रस्तुत किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए माध्यमिक सूत्र। माध्यमिक सूत्र माध्यमिक सूत्र नामक पुस्तक नागार्जुन द्वारा लिखी गई है और इन्हें भारत का आइंस्टीन कहा जाता है। और सूर्य सिद्धांत एवं आर्यभट्टियम नामक पुस्तक की रचना आर्यभट्ट के द्वारा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के किसके द्वारा जारी किए गए थे? इसका राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हिंद यूनानी। भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के हिंद यूनानियों के द्वारा जारी किए गए, जबकि सोने के सर्वाधिक सिक्के गुप्तों के द्वारा जारी किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि वैदिक काल के ग्रंथों में सिंचाई के साधनों के लिए नहरों के उपयोग की जानकारी मिलती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अथर्ववेद में। वैदिक काल में सिंचाई के साधनों में नहरों का वर्णन अथर्ववेद में मिलता है। अथर्ववेद में पृथ्वीवेन के द्वारा हल एवं कृषि के जन्म की बात का उल्लेख है। सबसे प्राचीनतम वेद ऋग्वेद, भारतीय संगीत का जनक सामवेद, गद्य एवं पद वाला वेद यजुर्वेद, तंत्र मंत्र जादू टोना वाला वेद अथर्ववेद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्न में से कौन सी बेरोजगारी समग्र समग्र मांग में कमी तथा निष्क्रिय उत्पादन क्षमता के कारण उत्पन्न होती है तथा मांग में वृद्धि के साथ ही समाप्त हो पाती है। निम्न में से कौन सी बेरोजगारी समग्र समग्र मांग में कमी तथा निष्क्रिय उत्पादन क्षमता के कारण उत्पन्न होती है तथा मांग में वृद्धि के साथ ही समाप्त हो पाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चक्रीय बेरोजगारी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि मांग का नियम के संदर्भ में निम्न में से क्या सही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एक और दो, यानी कि कीमत घटने से मांग बढ़ती है और कीमत बढ़ने से मांग घटती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्टस रिपोर्ट निम्न में से किस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है? ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्टस रिपोर्ट किस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी विश्व बैंक के द्वारा जारी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा संबंध फिलिप्स वक्र द्वारा दर्शाया जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा संबंध फिलिप्स वक्र द्वारा दर्शाया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मुद्रास्फीति की दर और बेरोजगारी की दर के बीच विपरीत संबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले लोगों को फ्री इंटरनेट सेवा प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Kerala. Next question देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन प्रत्यक्ष कर नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सीमा शुल्क। सीमा शुल्क केंद्र सरकार का अप्रत्यक्ष कर है और निगम कर एवं आय कर प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्न में से किस चट्टान प्रणाली से चूने पत्थर, बलुआ पत्थर, चीनी मिट्टी प्राप्त होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा विंध्यन, विंध्यन पर्वत। धारवाड़ क्रम की चट्टानों में सोना, लोहा, मैग्नीज, तांबा इत्यादि खनिज प्राप्त होते हैं और विंध्यन क्रम की चट्टानों में चूना का पत्थर, बलुआ पत्थर, चीनी मिट्टी, बर्न मिट्टी प्राप्त होती है और गोंडवाना क्रम की चट्टानों से कोयला प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि किस देश ने हाल ही में डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन से अपने संबंधों को समाप्त कर दिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C America. Next question देखते हैं दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि जैव विविधता का अर्थ है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप एवं जंतु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि भारत सरकार द्वारा नई वन नीति किस वर्ष लागू की गई है? भारत सरकार द्वारा नई वन नीति किस वर्ष लागू की गई? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1988 में। भारतीय वन नीति की शुरुआत अठारह सौ चौरानवे में हुई और इसके पश्चात इसे उन्नीस सौ बावन ईस्वी में संशोधित एवं उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में पुनः संशोधित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि ग्रीन मफलर संबंधित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ध्वनि प्रदूषण से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम हिमालय के महाभारत श्रेणी से नहीं होता? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि आपका अजय। महानंदा, कमला, बागमती नदी का उद्गम हिमालय का महाभारत श्रेणी में होती है, जबकि अजय नदी दक्षिण बिहार की ओर बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन और अंतिम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से हिमालय की सबसे नवीनतम श्रेणी है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, शिवालिक श्रेणी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि लुसाई पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? लुसाई पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मिजोरम में। लुसाई हिल मिजोरम राज्य में स्थित है और इसे मिजो हिल और ब्लू पीक के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से किस श्रेणी को खनिजों का संग्रहालय कहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अरावली पर्वत श्रेणी को। अरावली पर्वत श्रेणी को आपको म्यूजियम ऑफ मिनरल कहते हैं। इसकी सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है। माउंट आबू पहाड़ी अरावली श्रेणी में स्थित है और सतपुड़ा श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में कौन सा कथन असत्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एक, दो, तीन और चार, यानी चारों कथन क्या है? सत्य है। यहाँ पे गलत लिख दिए हैं, यहाँ पे असत्य दे दिए हैं, यहाँ पे सत्य होना चाहिए, क्वेश्चन में ही गलत है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पे चारों कथन सत्य हो जाएगा, यानी कि गुजरात राज्य समुद्री तट सबसे अधिक लंबा है, सही है। भारत के कुल नौ राज्य समुद्री तट से लगे हैं, ये भी सही है। और भारत का औसत समुद्री तट चेन्नई तट से नापा जाता है, ये भी सही है। और भारत के कुल चार केंद्र शासित प्रदेश समुद्री तट को संपर्क करते हैं, आपका ये भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि माता टीला बांध किस नदी पर स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बेतवा नदी पर। माता टीला बांध किस नदी पर है? तो बेतवा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि भारत के अंडमान निकोबार में स्थित नारकोंडम ज्वालामुखी किस प्रकार की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि प्रसुप्त। भारत में मुख्यतः दो ज्वालामुखी क्षेत्र है, बैरन द्वीप सक्रिय प्रकार की और नारकोंडम प्रसुप्त, प्रसुप्त प्रकार की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश 2011 वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश की सर्वाधिक साक्षरता दर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Lakshadweep. Lakshadweep यानी कि कितना है? तो इक्यानवे दशमलव आठ प्रतिशत है सर्वाधिक दर। और सबसे कम साक्षरता दर दादर एवं नागर हवेली का है जो कि छिहत्तर दशमलव दो प्रतिशत है। और सर्वाधिक राज्य में आपका केरल हो जाएगा चौरानवे दशमलव आठ प्रतिशत और सबसे कम हो जाएगा इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत बिहार का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह एक ज्वारीय बंदरगाह है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कांडला। ज्वारीय बंदरगाह आपका कांडला हो जाएंगे, हल्दिया हो जाएंगे, कोलकाता हो जाएंगे। और प्राकृतिक बंदरगाह आपको हो जाएंगे पारादीप, तूतीकोरिन, मुंबई। और चेन्नई बंदरगाह जो है वो भारत का सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह है। और विशाखापट्टनम भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है जो कि डॉल्फिन नोज यहीं स्थित है। कहाँ? तो विशाखापट्टनम बंदरगाह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि नागरहोल नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु गौर माता कितने डिग्री देशांतर पर अवस्थित है? भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु गौर माता कितने डिग्री देशांतर पर अवस्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अड़सठ दशमलव सात डिग्री सेंटीग्रेड पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। विश्व सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 20 अक्टूबर को। 20 अक्टूबर को विश्व सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है और इसकी शुरुआत वर्ष 2010 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। घूमर किस राज्य का लोक नृत्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राजस्थान। गुजरात का लोक नृत्य क्या है? तो गरबा हो जाएगा, डांडिया हो जाएगा। छत्तीसगढ़ का क्या हो जाएगा? तो पंडवानी। उत्तर प्रदेश का क्या हो जाएगा? तो कजरी, रासलीला, नौटंकी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि होलकर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ब्रिज से। राधा मोहन कप जो है आपका वह पोलो से संबंधित है। होलकर ट्रॉफी किससे है? तो ब्रिज से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। निम्न में से किसे अजात शत्रु के लोकप्रिय उपनाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D doctor Rajendra Prasad को। जगजीवन राम को क्या कहा जाता है? तो बाबूजी। जयप्रकाश नायक, जयप्रकाश नारायण को किस उपनाम से जाना जाता है? तो लोकनायक। उसके बाद कर्पूरी ठाकुर को किस उपनाम से जाना जाता है? तो जननायक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि मैंग्रोव वन का विकास किस प्रकार के जल में होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों, यानी कि खारे जल और मीठे जल दोनों में मैंग्रोव वन का विकास विकास होता है। मैंग्रोव वन का विकास किस प्रकार के जल में होता है? तो खारे जल और मीठे जल दोनों में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्न में से कौन सा देश स्थल स्थलबद्ध देश है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो, यानी कि बोलिविया और पराग्वे दोनों जो है स्थलबद्ध देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्न में से किसके अंतर्गत पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ऑर्निथोलॉजी। ऑर्निथोलॉजी के अंतर्गत पक्षियों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सी अक्रिय गैस वायुमंडल में नहीं पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केवल तीन, यानी कि रेडॉन। रेडॉन जो है आपका वायुमंडल में नहीं पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्न निम्नांकित में से सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, potassium. Potassium जो है सबसे अभिक्रियाशील धातु है। नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन देखते हैं कि काराकोरम काराकोरम लद्दाख एवं जास्कर श्रेणी किस हिमालय में आते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ट्रांस हिमालय में। तो दोस्तों ये थे बिहार एसआई मेंस का प्रैक्टिस सेट नंबर बारह। इससे पहले दोस्तों हम दस, इससे पहले दोस्तों हम ग्यारह प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं और यह बारहवां प्रैक्टिस था। तो दोस्तों अगर आपने नहीं देखा है तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर इसे देख सकते हैं। और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, इसे सब्सक्राइब कर दें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। दोस्तों आपसे एक और रिक्वेस्ट है कि आप पूरा अस्सी क्वेश्चन देखिएगा, क्योंकि इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।